नमस्ते। आईटी में पढ़ने वाले सभी स्टूडेंट्स जो इंजीनियरिंग ड्राइंग की तैयारी कर रहे हैं और सेकेंड ईयर इलेक्ट्रिकल ग्रुप के अंदर हैं, उनके लिए ये चैप्टर बहुत इम्पोर्टेंट है। इलेक्ट्रिकल से संबंधित इंस्ट्रूमेंट्स और इक्विपमेंट्स के बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले इलेक्ट्रिकल मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स। वैद्युतिक राशियों जैसे वोल्ट है, एम्पियर, वाट, ओम आदि के मापन के लिए बनाए गए यंत्र वैद्युतिक मापक यंत्र कहलाते हैं। इन यंत्रों की कार्यप्रणाली विद्युत चुंबकीय, विद्युत ऊष्मीय, स्थिर वैद्युतिक अथवा विद्युत रासायनिक प्रभाव पर आधारित होती है। इन यंत्रों को निम्नलिखित तीन मुख्य वर्गों में वर्गीकृत किया जा सकता है। पहला है इंडिकेटिंग इंस्ट्रूमेंट, सूचक यंत्र। वैद्युतिक राशि का पूर्वांकित पैमाना पर तात्कालिक मान दर्शाने वाले यंत्र जैसे अमीटर, वोल्टमीटर और ओममीटर। कुछ रिकॉर्डिंग इंस्ट्रूमेंट्स हैं। वैद्युतिक राशि के तात्कालिक मान ग्राफ पेपर पर अंकित करने वाले यंत्र जैसे रिकॉर्डिंग, वोल्टमीटर आदि। फिर है संचयक यंत्र, इंटीग्रेटिंग इंस्ट्रूमेंट। वैद्युतिक राशि के प्रेक्षण काल के अंतर्गत कुल मान को दर्शाने वाले यंत्र जैसे किलो वाट घंटा यंत्र। सूचक यंत्रों में कार्यरत बल, torque acting in indicating instruments. सूचक यंत्रों में निम्नलिखित तीन प्रकार के बल कार्यरत होते हैं। पहला विक्षेपक बल, डिफ्लेक्टिंग टॉर्क, संकेतक को पूर्वांकित पैमाने पर गतिमान करने वाला बल। फिर है नियंत्रक बल, कंट्रोलिंग टॉर्क, संकेतक की घुमाव गति को नियंत्रित करने वाला बल। यह बल स्प्रिंग नियंत्रण प्रणाली अथवा गुरुत्वीय नियंत्रण प्रणाली से प्राप्त किया जाता है। फिर है अवमंदक बल, डैम्पिंग टॉर्क, संकेतक में पैदा हुए कंपनों को नियंत्रित करने वाला बल। यह बल वायु घर्षण प्रणाली, भंवर धारा प्रणाली अथवा द्रव घर्षण प्रणाली से प्राप्त किया जाता है। तो सबसे पहला जो इंस्ट्रूमेंट है मूविंग आयरन मापन यंत्र। सामान्य रूप से प्रयोगशाला में एसी या डीसी पर प्रयुक्त किए जाने वाले अमीटर एवं वोल्टमीटर मूविंग आयरन टाइप होते हैं। यह अन्य प्रत्यावर्ती धारा मापन यंत्र की तुलना में सस्ते होते हैं तथा इन्हें आवश्यकता अनुसार सुग्राही एक्यूरेट बनाया जा सकता है। इनके गतिशील भाग में उच्च चुंबकशीलता की एक स्टील वैन होती है तथा यह एक धारावाही स्थिर कुंडली के चुंबकीय क्षेत्र में गति करने हेतु स्थिर की जाती है। स्थिर कुंडली को मापी जाने वाली धारा अथवा वोल्टेज से ऊर्जित किया जाता है।
कुंडली में धारा प्रवाह होने से यह विद्युत चुंबक बन जाती है तथा चुंबकीय क्षेत्र के प्रभाव से लोहे की जो वैन है इस प्रकार गति करती है कि विद्युत चुंबक फ्लक्स बढ़ जाता है, क्योंकि वैन न्यूनतम रिलक्टेंस की स्थिति पर आने का प्रयत्न करती है। तो इस प्रकार यंत्र में उत्पन्न बल आघूर्ण ऐसी दिशा में उत्पन्न होता है जिसके परिणाम स्वरूप कुंडली का प्रेरकत्व बढ़ता है। इसके चल तंत्र में प्राय स्प्रिंग कंट्रोल की व्यवस्था होती है। यंत्र का अंतिम विक्षेप कोण निम्न सूत्र द्वारा दिया जाता है, थीटा एक बट, बराबर एक बट्टा दो I square upon K D L upon D theta. K spring स्थिरांक है, एल आई जो है कुंडली में प्रवाहित धारा है, एल कुंडली का प्रेरकत्व है। अतः थीटा समानुपाती होता है आई स्क्वायर के। मूविंग आयरन मापन यंत्र दो प्रकार के होते हैं, आकर्षण टाइप और विकर्षण टाइप। तो आपके सामने आकर्षण टाइप एम आई यंत्र, आकर्षण टाइप मूविंग आयरन टाइप। तो ये आरेख अपनी कॉपी के अंदर बना लीजिए स्केच बुक में। और दूसरा है विकर्षण टाइप मूविंग आयरन यंत्र। नेक्स्ट आता है इसके गुण। ये मापन यंत्र सस्ते तथा मजबूत होते हैं एवं निम्न आवृत्ति के उच्च शक्ति परिपथों के लिए उपयुक्त होते हैं। इन मापन यंत्रों को एसी तथा डीसी दोनों परिपथों में उपयोग किया जा सकता है। इनसे प्राप्त विक्षेपण बलाघूर्ण उच्च होता है। दोष क्या है इनके? इनमें निम्न वोल्टेज पर शक्ति शोषण अधिक होता है। इन मापन यंत्रों का स्केल यूनिफॉर्म नहीं होता। अब आता है मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट्स। तो स्थायी चुंबक प्रारूपी यानी परमानेंट मैग्नेट टाइप। स्थायी चुंबक टाइप मूविंग कॉइल मापन यंत्रों में एक स्थायी चुंबक के चुंबकीय क्षेत्र में एक कुंडली किलित होती है। कुंडली प्राय एल्यूमिनियम की बॉबिन पर लिपटी होती है। मापी जाने वाली धारा अथवा वोल्टेज इस कुंडली में प्रवाहित की जाती है। चल कुंडली वोल्ट मीटर में प्रायः कुंडली धातु के फ्रेम पर लिपटी होती है। इससे विद्युत चुंबकीय अवमंदन बलाघूर्ण भी प्राप्त होता है। स्थायी चुंबक एल्कोमैक्स अथवा एल्निको के बनाए जाते हैं। इन चुंबकीय पदार्थों के चुंबक आकार में छोटे एवं शक्तिशाली बनाए जा सकते हैं। तो आपके सामने ये जो स्केच है, स्थायी चुंबक मूविंग कॉइल यंत्र है, permanent magnet type moving coil instrument. ये आकृति आप अपने स्केच बुक में बना लीजिए और इसके पार्ट्स के नाम भी ध्यान से देखें।
इन यंत्रों में विक्षेप दूसरे प्रकार जो है, जो चित्र उन्नीस पॉइंट ग्यारह में है, दूसरा संके सकेंद्रिक चुंबक के साथ मूविंग कॉइल मापन यंत्र। तो इन यंत्रों में <clears throat> विक्षेप प्रायः 90 डिग्री की सीमा तक रखा जाता है। 90 डिग्री से अधिक विक्षेप के लिए सकेंद्रीय चुंबक प्रयुक्त किए जाते हैं। नियंत्रक बलाघूर्ण प्राप्त करने के लिए दो फास्फर ब्रांच की बाल कमानी प्रयुक्त की जाती है। तब आपके सामने सकेंद्रिक चुंबक के साथ मूविंग कॉइल मापन यंत्र का आरेख है। इसको भी आप स्केच को बना लीजिए। कॉइल मूव करती है, मूविंग कॉइल है, इसके अंदर पॉइंटर है, अपर कंट्रोल स्प्रिंग है और लोअर स्प्रिंग है और परमानेंट मैग्नेट टाइप है। विक्षेप बल आघूर्ण टीडी चल कुंडली में प्रवाहित धारा आई से प्राप्त होता है। यदि कुंडली से संयोजित सूचक का विक्षेप कोण थीटा हो तो टीडी समानुपाती आई तथा टीसी समानुपाती थीटा, तो थीटा समानुपाती आई। चूँकि चल कुंडली मापन यंत्र में विक्षेप थीटा कुंडली में प्रवाहित धारा के समानुपाती होता है, अतः इस यंत्र का स्केल डायल रेखीय होता है, लीनियर और यूनिफॉर्म। डीसी अमीटर का जो रेंज है जीरो से पाँच माइक्रो एम्पियर से जीरो से बीस मिली एम्पियर, आंतरिक शंट के साथ जीरो से दो सौ एम्पियर और बाह्य शंट के साथ जीरो से पाँच हज़ार एम्पियर। डीसी वोल्ट मीटर की जो रेंज है जीरो से पचास या जीरो से सौ वोल्ट, श्रेणी प्रतिरोध के साथ बीस हज़ार से तीस हज़ार वोल्ट तक हो सकते हैं। गुण, इसमें विद्युत शक्ति व्यय कम होती है। इनका स्केल दो सौ डिग्री तक फैला हुआ प्राप्त किया जा सकता है। इसमें टॉर्क ऑब्लिक अपॉन वेट का अनुपात उच्च होता है, अतः ये यंत्र अधिक सेंसिटिव होते हैं। इनके मूविंग सिस्टम में लोह प्रयुक्त न किए जाने के कारण हिस्टेरिसिस हानियाँ नहीं होती। अवमंदन प्रणाली प्रभावशाली है। दोष क्या है इनके? यह केवल डीसी परिपथ में ही प्रयोग किए जा सकते हैं। कंस्ट्रक्शन में यह यंत्र मूविंग आयरन यंत्रों की तुलना में अधिक जटिल होते हैं। अब ओम मीटर। ओम मीटर प्रतिरोध का मान सीधे ओम में प्रदर्शित करता है। इसकी सुग्राहिता कम होती है। इसकी संरचना चल कुंडली मापन यंत्र के भांति होती है। ओम मीटर में दो कुंडलियाँ प्रयुक्त की जाती हैं, विक्षेपण कुंडली और नियंत्रण कुंडली। यह दोनों कुंडलियाँ एक ही फॉर्मर पर स्थित होती हैं। कुंडलियों के एक स्थायी नाल चुंबक द्वारा तथा एक आयरन कोर के मध्य वायु गैप में घूमने के लिए माउंट किया जाता है।
कुंडलियों को इस प्रकार व्यवस्थित किया जाता है कि इनके द्वारा उत्पन्न बलाघूर्ण परस्पर विपरीत दिशा में कार्य करें। मीटर में निम्न प्रतिरोध मापन के लिए बैटरी तथा मध्य से उच्च मान के लिए डीसी जनरेटर प्रयुक्त किए जाते हैं। जब मीटर में कोई अज्ञात प्रतिरोध संयोजित किया जाता है, तब विक्षेपण एवं नियंत्रक दोनों कुंडलियों में धारा प्रवाह होता है। चुंबकीय क्षेत्र में होने के कारण इन कुंडलियों पर बलाघूर्ण कार्य करते हैं। दोनों कुंडलियों पर कार्यकारी बलाघूर्ण परस्पर विपरीत दिशा में होते हैं तथा इनके परिणामी प्रभाव से कुंडलियों का विक्षेपण होता है। विक्षेपण एवं कंट्रोल बलाघूर्ण के परस्पर संतुलन पर चल यंत्र स्थिर हो जाता है। विक्षेपण कुंडली में प्रवाहित धारा अज्ञात प्रतिरोध के समानुपाती तथा कंट्रोल कुंडली में प्रवाहित धारा वोल्टेज के समानुपाती होती है। अतः परिणामी बलाघूर्ण से प्राप्त विक्षेप V तथा I के अनुपात के समानुपाती अर्थात V upon I equal to R के तुल्य होता है। तो एक आपके सामने प्रस्तुत है ओम मीटर। तो ओम मीटर रेजिस्टेंस को मेजर करता है। इसका आरेख बना लीजिए कॉपी में ना, इस यंत्र का भी आरेख बना लीजिए, इंटरनल कनेक्शन डायग्राम इम्पोर्टेंट है। फिर डायनोमीटर टाइप मापन यंत्र। डायनोमीटर टाइप यंत्रों का प्रयोग सभी आवृत्ति पर एसी वोल्टमीटर एवं अमीटर की भांति किया जाता है। इसका उपयोग watt meter, V A R meter, शक्ति गुणक मीटर एवं आवृत्ति मापक यंत्रों में किया जाता है। डायनामोमीटर टाइप यंत्रों में एक स्थिर कुंडली तथा दूसरी गतिशील कुंडली होती है। स्थिर कुंडली दो भागों में विभाजित होती है, जिससे कि समरूप चुंबकीय क्षेत्र प्राप्त हो सके। स्थिर कुंडली प्रायः मोटे तार से बनाई जाती है तथा अमीटर एवं वाट मीटर में इस कुंडली में मुख्य धारा प्रवाहित होती है। तो इसका यह आरेख है डायनामोमीटर टाइप इंस्ट्रूमेंट। गतिशील कुंडली किसी अधात्वीय फार्मर पर लिपटी होती है। नियंत्रक बलाघूर्ण टीसी उत्पन्न करने के लिए मीटर में दो कंट्रोल स्प्रिंग प्रयुक्त की जाती हैं। कंट्रोल स्प्रिंग ही प्रायः मूविंग कुंडली में धारा प्रवाह करने के लिए लीड का कार्य करती है। स्थिर एवं गतिशील दोनों कुंडलियाँ वायु क्रोड कुंडली होती हैं। अवमंदल बलाघूर्ण वायु घर्षण विधि से उत्पन्न किया जाता है। इसके लिए स्पिंडल पर एल्यूमिनियम वैन वैन की व्यवस्था होती है। शील्डिंग। डायनामोमीटर टाइप यंत्रों में अन्य यंत्रों की तुलना में स्थिर कुंडलियों द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र बहुत कमजोर होता है। डीसी मापन में पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र भी यंत्र के पाठ्यांक को प्रभावित कर सकता है। अतः डायनामोमीटर टाइप यंत्र की स्ट्रे चुंबकीय क्षेत्रों से रक्षा करने हेतु शील्डिंग आवश्यक होती है। शील्डिंग के लिए ये यंत्र डबल केस में रखे जाते हैं। प्रयोगशाला में प्रयुक्त डायनामोमीटर टाइप यंत्र उच्च कोटि की पॉलिश किए हुए लकड़ी के बक्सों में रखे जाते हैं।
Dynamometer type ammeter. Dynamometer type ammeter में स्थिर कुंडली एवं गतिशील कुंडली श्रेणी में संयोजित की जाती हैं। अतः I one is equal to I two is equal to I, इसके मध्य कलांतर शून्य होता है। T D is equal to I square D M upon D theta. तो ये डायनामोमीटर टाइप अमीटर का है। उच्च क्षमता के अमीटर का संयोजन की भांति किया जाता है। यंत्र में मूविंग कुंडली के साथ एक स्वीपिंग प्रतिरोध प्रयुक्त किया जाता है। सभी आवृत्तियों पर ठीक ठाक पाठ्यांक प्राप्त करने के लिए स्थिर तथा मूविंग कुंडली का समय स्थिरांक यानी time constant L upon R समान होना चाहिए। अब dynamometer type volt meter, dynamometer type volt meter ये प्रदर्शित है आपके सामने। इसका आरेख, दो फिक्स कोयल हैं और बीच में मूविंग कोयल है और हाई नॉन इंडक्टिव रेजिस्टेंस लगा हुआ है मूविंग कोयल के साथ। अब आता है मेगर। मेगर एक पोर्टेबल यंत्र है। इसके द्वारा परिपथों का इंसुलेशन प्रतिरोध एवं उच्च मान के प्रतिरोध का मापन किया जाता है। मेगर की संरचना अभी आपको दिखाते हैं। इस यंत्र में एक ओम मीटर, एक डीसी जनरेटर का संयोजन प्रयुक्त किया जाता है। जनरेटर में प्रेरित वोल्टेज कुंडली ए को स्थिर प्रतिरोध आर वन के द्वारा तथा विक्षेपण कुंडली बी को धारा सीमित करने वाले प्रतिरोध आर वन के द्वारा धारा दी जाती है। अज्ञात प्रतिरोध टर्मिनल एक्स वाई के मध्य संयोजित किया जाता है। यह दोनों कुंडलियाँ एक ही यंत्र में एक वोल्ट मीटर तथा एक अमीटर को निर्मित करती हैं। तो ये मेगर का सिंपल आरेख आपके सामने प्रस्तुत है। मेगर इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से इंजीनियरिंग ड्राइंग में। तो ये टेस्टिंग टर्मिनल एक्स और वाई हैं। टर्मिनल एक्स वाई खुले होने पर जनरेटर वोल्टेज कुंडली ए पर कार्य करती है। कुंडली ए में धारा I one प्रवाहित होती है, परंतु कुंडली बी में कोई धारा प्रवाहित नहीं होती। इस समय प्राप्त बलाघूर्ण द्वारा मूविंग सिस्टम अनंत प्रतिरोध प्रदर्शित करता है। इसका अर्थ है कि टर्मिनल एक्स वाई के मध्य इतना उच्च प्रतिरोध है कि यंत्र द्वारा उसका मापन नहीं किया जा सकता। टर्मिनल एक्स वाई अब शॉर्ट सर्किट होने पर कुंडली बी में अत्यधिक धारा प्रवाहित होती है। इस समय कुंडली बी द्वारा उत्पन्न विक्षेपक बल आघूर्ण कुंडली ए द्वारा उत्पन्न विरोधी बलाघूर्ण से अधिक होता है तथा सूचक जीरो प्रदर्शित करता है। इसका अर्थ है कि बाह्य परिपथ में प्रतिरोध इतना कम है कि यंत्र उसका मापन नहीं कर सकता। मेगर यद्यपि शून्य एवं अनंत के मध्य किसी भी प्रतिरोध का मापन कर सकता है, परंतु यह एक उच्च प्रतिरोध मापन करने वाली युक्ति है। प्राय इसके स्केल में शून्य के पश्चात 10 किलो ओम का चिन्ह होता है।
वाट मीटर वह यंत्र जो लोड द्वारा ली गई वास्तविक विद्युत शक्ति को मापता है, वाट मीटर कहलाता है। यह उपयंत्र परिपथ में व्यय शक्ति को वाट में मापता है। वाट मीटर मुख्यतः निम्न तीन प्रकार के होते हैं, डायनामोमीटर टाइप, प्रेरण टाइप और स्थिर विद्युत टाइप। तो सबसे पहले dynamometer type watt meter. Dynamometer watt meter प्रत्यावर्ती तथा दिष्ट धारा दोनों ही प्रकार की विद्युत प्रणाली में उपयोग किया जाता है। इस वाट मीटर की विक्षेपण प्रणाली एक स्थिर कुंडली तथा एक चल कुंडली से मिलकर बनी होती है। स्थिर कुंडली को दो बराबर भागों में बांटकर एक दूसरे के सामने आमने सामने इस प्रकार रखा जाता है कि दोनों के कारण एक सम चुंबकीय क्षेत्र का निर्माण हो जाता है। तो अब आपके सामने प्रस्तुत है डायनामोमीटर टाइप वाट मीटर। तो ये इसका आप सिंपल आरेख बना लीजिए, परीक्षा की दृष्टि से ये इम्पोर्टेंट है। अब आता है धारा कुंडली विद्युत परिपथ में श्रेणी क्रम में जोड़ी जाती है। इसमें परिपथ की पूर्ण लोड धारा प्रवाहित होती है। चल कुंडली जो कि एक किलित दूरी पर जुड़ी रहती है, स्थिर कुंडली के बीच इस प्रकार स्थित रहती है कि उसके अंदर आसानी से घूम सकें। यह कुंडली दो हेयर स्प्रिंग द्वारा विद्युत परिपथ के समांतर क्रम में जोड़ी जाती है। हेयर स्प्रिंग का कार्य कनेक्शन की भांति कार्य करना तथा नियंत्रण बलाघूर्ण उपलब्ध कराना है। मूविंग कॉइल से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा का मान नियंत्रित करने के लिए इसकी श्रेणी क्रम में एक उच्च प्रतिरोध आर लगा होता है। नापी गई विद्युत राशि का मान अंशांकित स्केल पर सूचित करने के लिए चल तंत्र के साथ एक सूचक लगा होता है। अवमंदन के लिए इस उपयंत्र में वायु घर्षण अवमंदन प्रणाली होती है। मीटर को परिपथ में संयोजित करने पर उसकी धारा कुंडली में लोड धारा प्रवाहित होने लगती है और मूविंग तथा दाब कुंडली में जो परिपथ के समांतर क्रम में जोड़ी जाती है, वोल्टेज के समानुपाती धारा प्रवाहित होती है। चूँकि धारा कुंडली स्थिर कुंडली के क्षेत्र में स्थित है, अतः डायनामोमीटर, अमीटर, वोल्टमीटर की भांति ही इसमें भी विक्षेपण बल गुण की उत्पत्ति होती है और चल तंत्र विक्षेपित होता है। नियंत्रण प्रणाली विक्षेपण बलाघूर्ण के विपरीत नियंत्रण बलाघूर्ण की उत्पत्ति कर विक्षेप को नियंत्रित करती है और अवमंदन प्रणाली के प्रभाव से चल तंत्र शीघ्रतापूर्वक उस स्थिति पर स्थिर हो जाता है जहां दोनों बल और गुण संतुलित होते हैं। विक्षेपण बल आघूर्ण टी समान होता है रियल पावर, तो P is equal to K P. Watt meter का विक्षेपण बलाघूर्ण प्रत्यावर्ती धारा परिपथ की वास्तविक शक्ति के समानुपाती होता है। स्प्रिंग कंट्रोल प्रणाली में नियंत्रण बलाघूर्ण T C K dash theta संतुलित स्थिति में T D is equal to T C या K P is equal to K dash theta, तो थीटा समानुपाती पी।
तो ये डायनामोमीटर टाइप वाट मीटर का आरेख आपके सामने प्रस्तुत है। इसका जो है स्केच अपने स्केच बुक में बना लीजिए इसको देख करके। अब होता है प्रेरण टाइप वाट मीटर। सभी प्रेरण टाइप यंत्रों का चालन फ्लक्स फाई और भंवर धाराओं की अंतर्क्रिया से उत्पन्न बलाघूर्ण पर निर्भर करता है। फ्लक्स फाई का मान नापी जाने वाली वोल्टेज या धारा पर निर्भर करता है। भंवर धाराएँ किसी अन्य फ्लक्स के कारण डिस्क में प्रेरित होती है। उस फ्लक्स का आयाम भी मापी जाने वाली वोल्टेज या धारा पर निर्भर करता है। अतः बलाघूर्ण का तात्क्षणिक मान मापी जाने वाली धारा या वोल्टेज के वर्ग के समानुपाती होता है। बल आघूर्ण का औसत मान इस धारा या वोल्टेज के आरएमएस मान के समानुपाती होता है। प्रेरण टाइप वाट मीटर का वेक्टर डायग्राम ये आपको सामने है, ये इसका वेक्टर डायग्राम है। इसमें E voltage apply to the circuit है, I current in the circuit है, phi phase angle between E and I है, फाई एस एच शंट चुंबक में उत्पन्न फ्लक्स है जो ई से नब्बे डिग्री लेगिंग है, और फाई सीरीज एस ई श्रेणी कुंडली का फ्लक्स है जो धारा आई की कला में है। डिस्क में शंट एवं श्रेणी कुंडली चुंबक द्वारा प्रेरित विद्युत वाहक बल ई एस ई सीरीज है जो अपने संबंधित फ्लक्स से नब्बे डिग्री कलांतर पर है। फाई एस एच और I S E के मध्य कोण फाई है और फाई एस ई तथा I S H के मध्य कोण एक सौ अस्सी माइनस फाई है। तो ये प्रेरण टाइप वाट मीटर आ गए हम। तो ये load, series coil, shunt coil, shading bands, इधर से सप्लाई और एक डिस्क आपको शो करनी है। औसत बल आघूर्ण E I cos phi equal to E से शक्ति। वाट मीटर में जो त्रुटियां हैं, त्रुटि आने के मुख्य कारण हैं विभव कुंडली की प्रेरकता के कारण, विभव कुंडली की धारिता के कारण, इष्ट क्षेत्र के कारण, भंवर धारा के कारण। और इसकी कुछ अच्छाइयाँ क्या हैं, विक्षेप शक्ति के समानुपाती होने के कारण यंत्र का स्केल सम होता है, यूनिफॉर्म होता है। इसके चल तंत्र में लोह पदार्थ का उपयोग न होने के कारण यह यंत्र हिस्टेरेसिस तथा भंवर धारा हानि से मुक्त है। यह यंत्र एसी व डीसी दोनों परिपथों की शक्ति नापने के लिए परिशुद्धतापूर्वक उपयोग में लाया जाता है। अब मेजरमेंट ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी, वैद्युतिक ऊर्जा मापन के लिए एनर्जी मीटर नामक यंत्र प्रयोग किया जाता है। इस यंत्र में दो प्रकार की कुंडलियाँ होती हैं, जो करंट कॉइल तथा प्रेशर कॉइल कहलाती है। करंट कॉइल मोटे तार से बनाई जाती है और यह स्रोत और लोड के श्रेणी क्रम में जोड़ी जाती है। प्रेशर कॉइल पतले तार से बनाई जाती है और यह लोड के समांतर क्रम में जोड़ी जाती है। दोनों कुंडलियों के संयुक्त प्रयास से वैद्युतिक शक्ति खपत अर्थात ऊर्जा नापी जाती है। किलोवाट आवर में माप दर्शाने के लिए यंत्र में एक रिकॉर्डिंग प्रणाली प्रयोग की जाती है, जो गुणे शक्ति के धुरे से प्रचालित होती है। आजकल इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी मीटर प्रयोग किए जाते हैं, जिनमें रिकॉर्डिंग प्रणाली सीधे ही एक इलेक्ट्रॉनिक परिपथ द्वारा प्रचालित की जाती है। तो ये सिंगल फेस एनर्जी मीटर का आरेख है। तो इधर से एसी सप्लाई और इधर लोड। तो ये shunt magnet, pressure coil, aluminium disc, permanent magnet और ऊपर है करंट कॉइल और काउंटर मैकेनिज्म और ऊपर सीरीज मैग्नेट। तो ये आरेख अपनी स्केचबुक में बना लीजिए। अब आता है प्रतिरोध मापन, रेजिस्टेंस मेजरमेंट के लिए। निम्न प्रतिरोध मापन, लो वैल्यू रेजिस्टेंस मेजरमेंट, एक ओम या इससे उससे कम मान के प्रतिरोध इस श्रेणी में आते हैं। निम्न प्रतिरोध का मान ज्ञात करने के लिए निम्नलिखित विधियां उपयोग में ली जाती हैं। अमीटर वोल्टमीटर विधि, दृश्य धारा विभवमापी, केल्विन के दोहरे सेतु की विधि और ओम मीटर विधि। मध्यम प्रतिरोध मापन के लिए, जिसमें एक ओम से दस घात पाँच ओम के मध्य के प्रतिरोध मध्यम प्रतिरोध कहलाते हैं, इनके मापन की विधियाँ अमीटर वोल्टमीटर विधि। बी है व्हीट स्टोन सेतु विधि, सी प्रतिस्थापन विधि, डी है ओम मीटर विधि और ई है उच्च प्रतिरोध वोल्ट मीटर विधि। तीसरा है उच्च प्रतिरोध मापन, दस की घात पाँच ओम से अधिक मान के प्रतिरोध इस श्रेणी में आते हैं। इन्हें नापने की विधियाँ निम्न हैं: आवेश हानि विधि, मेगर विधि, उच्च प्रतिरोध वोल्ट मीटर विधि। तो अमीटर वोल्ट मीटर विधि, तो एक अमीटर की सहायता से प्रतिरोध में प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा तथा एक वोल्ट मीटर की सहायता से उस प्रतिरोध के सिरों के मध्य विभवांतर ज्ञात किया जाता है। इसमें यह आरेख है इसका। ओम नियम का उपयोग कर अज्ञात प्रतिरोध का मान ज्ञात कर लिया जाता है। यदि अज्ञात प्रतिरोध से प्रवाहित होने वाली धारा आई एम्पियर है और वोल्टेज वी वोल्ट है तो ओम के अनुसार R equal to V upon I से प्राप्त कर सकते हैं।
डीसी पोटेंशियोमीटर मेथड, यह एक, एक मीटर लंबा एक या एक से अधिक मैग्नीज के तार डब्लू को लकड़ी के तख्ते पर दो बिंदुओं ए तथा बी के बीच खींचने से बना होता है। इस तार के साथ एक मीटर स्केल लगा होता है। टर्मिनल ए तथा बी के बीच में एक रियोस्टेट आर एस श्रेणी क्रम में सेल सी से जुड़ा होता है। एक स्लाइड कुंजी विसर्प कुंजी के लकड़ी के तख्ते पर बने खांचे की सहायता से विभव मापी के तार को कहीं भी स्पर्श कर सकती है। एक प्रमाणिक सेल जिस, जिसके श्रेणी क्रम में एक गैल्वेनोमीटर लगा होता है, टर्मिनल ए तथा कुंजी के टर्मिनल के बीच जोड़ा जाता है। तो ये इसका पोटेंशियोमीटर का आप चित्र देखिए, डीसी पोटेंशियोमीटर। अब इसकी कार्यविधि क्या है? विभव मापी का उपयोग निम्न मान के अज्ञात प्रतिरोध का मान शुद्धता से ज्ञात करने के लिए किया जाता है। इस विधि में अज्ञात प्रतिरोध एस की तुलना उसी परिमाण के एक मानक प्रतिरोध आर एस करने पर ज्ञात किया जाता है। इसके लिए दोनों प्रतिरोधों को एक परिवर्ती प्रतिरोध आर एस द्वारा श्रेणी क्रम में जोड़कर बैटरी सी से संबंधित कर दिया जाता है। दोनों प्रतिरोध एक स्विच की सहायता से विभव मापी के परिपथ से एक एक कर जोड़े जाते हैं। अज्ञात प्रतिरोध एस एवं मानक प्रतिरोध आर एस दोनों पर हुए विभवपात वी तथा वी एस को बारी बारी से विभव मापी के परिपथ में प्रवेश कराकर विभव मापी में नल पॉइंट के लिए लंबाइयाँ एल तथा एल एस ज्ञात कर ली जाती हैं। तो इस प्रकार यदि अज्ञात प्रतिरोध के परिपथ धारा आई प्रवाहित हो रही हो तो आई इंटू एस बट्टा I into R S equal to V upon V S. तो अज्ञात प्रतिरोध एस का मान हो जाएगा V upon V S into R S. V समानुपाती L, V is equal to K into L, V S समानुपाती एल एस, तो V S is equal to K L S. तो V upon V S is equal to K L upon K L S, यानी V upon V S is equal to L upon L S. तो अज्ञात प्रतिरोध एस का मान हम L upon L S into R, R S से भी ज्ञात किया जाता है। अब व्हीट स्टोन ब्रिज मेथड, इस विधि का उपयोग किसी अज्ञात प्रतिरोध का मान ज्ञात करने के लिए किया जाता है। इसके लिए प्रतिरोध P तथा Q को एक निश्चित अनुपात में रखने के बाद परिवर्ती, ये व्हीट स्टोन ब्रिज का आरेख है, P और Q, R और S और बीच में गैल्वेनोमीटर और कुंजी है और एक सेल या बैटरी के द्वारा और कुंजी के द्वारा जोड़ा जाते हैं। तो व्हीट स्टोन ब्रिज का चित्र आपने देख लिया।
प्रतिरोध आर को इस प्रकार व्यवस्थित किया जाता है कि गैल्वेनोमीटर में विक्षेप शून्य हो। इस स्थिति को सेतु की संतुलित स्थिति कहते हैं। सेतु की संतुलित स्थिति में गैल्वेनोमीटर से विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है, अर्थात बिंदु बी तथा डी समान विभव होते हैं। अतः संतुलन की स्थिति में P upon Q equal to R upon S, तो अज्ञात प्रतिरोध S equal to Q upon P into R ohm होता है। हॉट वायर मीटर, करंट वाही रजिस्टर तार विद्युत के उसमें प्रभाव के कारण गर्म हो जाता है और इसकी लंबाई बढ़ जाती है। लंबाई में वृद्धि करंट मान पर निर्भर करती है और इसका उपयोग करंट मापन के लिए किया जाता है। इस यंत्र में किसी मिश्र धातु जैसे प्लेटिनम सिल्वर का एक पतला तार दो पेचों ए तथा बी के बीच कसा जाता है। तार के मध्य बिंदु सी एक दूसरा तार फॉस्फोरस ब्रॉन्ज का आलम्ब डी पर कस दिया जाता है। दूसरे तार के बिंदु ई से एक धागा गिरी पुली पी से होकर स्प्रिंग एस के द्वारा तान दिया जाता है। गिरी के साथ एक संकेतक जुड़ा होता है। तो चित्र देखते हैं, आठ पॉइंट अठारह भी देखते हैं। नापी जाने वाली करंट को तार ए बी में से प्रवाहित करने पर विद्युत जनित उष्मा से तार का तापमान बढ़ जाता है। तार का तापमान बढ़ने से उसकी लंबाई बढ़ जाती है और वह ढीला हो जाता है और उसकी ढील स्प्रिंग द्वारा खींच दी जाती है। स्प्रिंग के खिंचाव के कारण गिर्री पी और उससे जुड़ा संकेत गति करता है और पूर्णांकित स्केल पर करंट का मान प्रदर्शित करता है। तो ये हॉट वायर मीटर है आपके सामने। क्योंकि विद्युत का उसमें प्रभाव करंट की दिशा पर निर्भर नहीं करता, अतः हॉट वायर मीटर का उपयोग एसी तथा डीसी मापन के लिए समान रूप से किया जा सकता है। इस यंत्र का उपयोग 100 मेगाहर्ट्ज तक फ्रीक्वेंसी की करंट नापने के लिए किया जाता है। इसकी सुग्राहिता मूविंग कॉइल यंत्र की अपेक्षा कम होती है। इसका उपयोग वोल्टमीटर के रूप में नहीं किया जा सकता क्योंकि वोल्टमीटर से प्रवाहित होने वाली करंट का मान बहुत कम होता है और इस यंत्र के लिए अधिक करंट अपेक्षित है। यह यंत्र माइक्रो तथा मिली एम्पियर मान की करंट नहीं नाप सकता क्योंकि इसकी शक्ति वह अधिक है। इस यंत्र का स्केल अनुपातिक नहीं होता। अब एनालॉग मल्टीमीटर, ऐसा बहुउपयोगी मीटर जिसमें AC, DC, volt, DC current तथा ओम नापने का प्रबंध हो, मल्टीमीटर या ए वी ओ अर्थात एम्पियर, वोल्ट और ओम मीटर कहलाता है। यह मीटर अनेक प्रकार आकार में उपलब्ध है। इसमें मुख्यतः एक उच्च सुग्राहिता जीरो से पचास मिली एम्पियर का मूविंग कॉइल यंत्र होता है। इसके अतिरिक्त इसमें पोटेंशियोमीटर, बैटरी, रेक्टिफायर तथा अनेक रजिस्टर होते हैं। सब पुर्जों का संयोजन इस प्रकार किया जाता है कि मूविंग कॉइल यंत्र करंट, वोल्टेज तथा ओम नापने के लिए प्रयोग किया जा सके। एक सरल मल्टीमीटर के सर्किट का संयोजन चित्र तीन पॉइंट आठ में दर्शाया है।
तो ये सरल एक मल्टीमीटर है, उसका जो इंटरनल सर्किट डायग्राम है आपके सामने प्रस्तुत आरेख मल्टीमीटर के इंटरनल। तो ये कार्य कहते हैं मल्टीमीटर को उपयोग में लाने के लिए सर्वप्रथम यह निश्चय किया जाता है कि हमें क्या नापना है, करंट, वोल्टेज, एसी, डीसी या ओम, और उसी के अनुसार एक प्रोब कॉमन नेगेटिव पर तथा दूसरा आवश्यक रेंज पर लगा दिया जाता है। यंत्र में कई स्केल होते हैं, अतः निश्चय किया जाता है कि कौन से स्केल पर रीडिंग पढ़नी है। सावधानियाँ, यह यंत्र एसी करंट नहीं नाप सकता क्योंकि अतः जिस सर्किट में एसी करंट हो इसमें इस उसमें इसे न लगाएँ। रेजिस्टेंस नापने के लिए रजिस्टर को सर्किट से पृथक कर लें और उपकरण को सप्लाई स्रोत से भी पृथक कर दें। यदि सर्किट की करंट या वोल्टेज का अनुमान न हो तो बड़े से बड़ा रेंज प्रयोग करें। यह यंत्र मिली एम्पियर मान की करंट ही नाप सकता है, अतः इसे अधिक मान की करंट नापने के लिए इसे प्रयोग न करें। रेजिस्टेंस मापन से पूर्व प्रॉब्स को शॉर्ट सर्किट करके देख लें कि संकेतक शून्य तक जाता है या नहीं। पोटेंशियोमीटर से उसे समायोजित कर लें। यदि संकेतक नहीं चलता या बहुत कम चलता है तो इसका अर्थ है कि यंत्र के सेल डिस्चार्ज हो चुके हैं और उन्हें बदलना पड़ेगा। तो ये आपके सामने एनालॉग बहुमापी का पैनल दृश्य है। तो इसमें ये ऊपर से ऐसा दिखाई देता है और ये सिलेक्शन कंट्रोल नॉब और स्विच है। मल्टीमीटर का ये इंटरनल सर्किट डायग्राम सिंपल आरेख दे रखा है वापस। अब ये आपके सामने स्केच मूविंग कॉइल इंस्ट्रूमेंट दोबारा से देख लीजिए। जो आपको स्केच सरल लगे वो अपनी कॉपी के अंदर बना लें। फिर आता है moving iron instrument attraction type, इसका आरेख दे रखा है। मूविंग कॉइल और मूविंग आयरन ये इम्पोर्टेंट है, परीक्षा में आते रहते हैं। Moving iron instrument repulsion type. इसके बाद extension of range of an ammeter, conversion of an ammeter into volt meter, volt ammeter को वोल्ट मीटर में किस प्रकार कन्वर् कन्वर्जन किया है उसका आरेख है। अब ये ओम मीटर का सरल आरेख दे रखा है। ओम मीटर के बारे में हमने पढ़ लिया था। ये रेजिस्टेंस मेजर करेगा। अब आपके सामने पोस्ट ऑफिस बॉक्स, ये भी रेजिस्टेंस मेजर करेगा। तो पोस्ट ऑफिस बॉक्स का सरल आरेख दे रखा है। फिर इंडक्शन वाट मीटर, ये इसका भी आपने पढ़ लिया है। सरल स्केच वापस आपको सामने प्रस्तुत है।
सिंगल फेस एनर्जी मीटर, इसके बारे में हमने वर्णन कर लिया था। ये इसके सिंपल बना रखा है। अब three element type energy meter, इस प्रकार के ऊर्जा मापी थ्री फेज चार तार प्रणाली में संतुलित हैं व असंतुलित दोनों प्रकार के परिपथों की ऊर्जा मापने के लिए उपयोग में लाए जाते हैं। इसमें एक थ्री एक कलीय ऊर्जा मापियों को इस प्रकार एक साथ संबद्ध किया जाता है कि वे एक इकाई की भांति कार्य करें। इस ऊर्जा मापी में थ्री फेज वोल्टा कुंडलियाँ तथा तीन धारा कुंडलियाँ होती हैं जो तीन चल प्रणालियों का निर्माण करती हैं। इस इन इसकी जो तीनों चल प्रणालियाँ या तो एक ही दूरी पर स्थित तीन चक्तियों को घुमाती हैं या तीनों परिपथ एक ही चक्ति को घुमाते हैं, जिससे संपूर्ण परिपथ की विद्युत ऊर्जा की गणना होती है। तो आपके सामने three phase three wire energy meter, तो आर वाई बी इनपुट है और इधर लोड आउटपुट में आर वाई बी आ रहे हैं। तो थ्री फेज एनर्जी मीटर आपके सामने प्रस्तुत हैं। Single phase power factor meter, ये इसका आरेख है। फिर है three phase power factor meter, उसका ये आरेख है। फिर है मेगर, मेगर के बारे में हमने पढ़ लिया था। मेगर का ये सिंपल आरेख दे रखा है आपके सामने, ये भी परीक्षा की दृष्टि से इम्पोर्टेंट है। हॉट वायर इंस्ट्रूमेंट्स, ये भी हमने पढ़ लिया था। अब आपके सामने अर्थ टेस्टर है। अर्थ टेस्टर के बारे में जानकारी लेते हैं। इसको हिंदी में पृथ्वी परीक्षक भी कहते हैं। पृथ्वी के प्रतिरोध को मापने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला उपकरण पृथ्वी परीक्षक के रूप में जाना जाता है। विद्युत प्रणाली के सभी उपकरण पृथ्वी इलेक्ट्रोड के माध्यम से पृथ्वी से जुड़े हैं। पृथ्वी उपकरण और कर्मियों को फॉल्ट करंट से बचाता है। पृथ्वी के प्रतिरोध बहुत कम है। पृथ्वी इलेक्ट्रोड के माध्यम से गलती की धारा पृथ्वी पर गुजरती है, इस प्रकार सिस्टम को नुकसान से बचाता है। पृथ्वी इलेक्ट्रोड उन उपकरणों की उच्च क्षमता को नियंत्रित करता है जो उच्च बिजली की वृद्धि और वोल्टेज स्पाइक्स के कारण होता है। तीन चरण सर्किट का तटस्थ भी उनकी सुरक्षा के लिए पृथ्वी इलेक्ट्रोड से जुड़ा होता है। उपकरण को अर्थिंग प्रदान करने से पहले एक उस विशेष क्षेत्र के प्रतिरोध को निर्धारित करना आवश्यक है जहां से मिट्टी के गड्ढे खोदे जा सकते हैं। पृथ्वी का प्रतिरोध कम होना चाहिए ताकि फॉल्ट करंट आसानी से पृथ्वी के पास जाए। पृथ्वी के प्रतिरोध को पृथ्वी परीक्षक यंत्र की सहायता से निर्धारित किया जाता है।
इसका निर्माण पृथ्वी परीक्षक हाथ से संचालित जनरेटर का उपयोग करता है। घूर्णी वर्तमान रिवर्सर और संशोधक पृथ्वी परीक्षक के दो मुख्य हिस्से हैं। वर्तमान रिवर्सल और रेक्टिफायर डीसी जनरेटर के शाफ्ट पर लगाए गए हैं। रेक्टिफायर की वजह से ही पृथ्वी परीक्षक डीसी पर काम करता है। तो ये अर्थ टेस्टर का वापस आपके सामने प्रस्तुत है। आरेख पोटेंशियल कॉइल रेक्टिफायर है और करंट रिवर्सल और डीसी जनरेटर और ये अर्थ नीचे। परीक्षक में वर्तमान रिवर्सल और रेक्टिफायर के साथ दो कम्यूटर जगह होती हैं। प्रत्येक कम्यूटर में चार निश्चित ब्रश होते हैं। कम्यूटेटर एक ऐसा उपकरण है जिसका उपयोग करंट के प्रवाह की दिशा को परिवर्तित करने के लिए किया जाता है। यह जनरेटर के आर्मेचर के साथ श्रृंखला में जुड़ा होता है और ब्रश का उपयोग स्थिर भागों से बिजली को उपकरणों के चलते भागों में स्थानांतरण करने के लिए किया जाता है। परीक्षक में वर्तमान रिवर्सल और रेक्टिफायर के साथ दो कम्यूटेटर जगह होती है। प्रत्येक कम्यूटेटर में चार निश्चित ब्रश होते हैं। कम्यूटेटर एक ऐसा उपकरण है जिसका उपयोग करंट के प्रवाह की दिशा को परिवर्तित करने के लिए किया जाता है। यह जनरेटर की आर्मेचर के साथ श्रृंखला में जुड़ा होता है और ब्रश का उपयोग स्थिर भागों से बिजली को उपकरणों के चलते भागों में स्थानांतरित करने के लिए किया जाता है। ब्रश की व्यवस्था इस तरह की जा सकती है कि वे कम्यूटर के घूमने के बाद भी वैकल्पिक रूप से किसी एक खंड से जुड़े रहते हैं। ब्रश और कम्यूटेटर हमेशा एक दूसरे से जुड़े रहते हैं। पृथ्वी परीक्षक दो दबावों और वर्तमान कॉइल होते हैं। प्रत्येक कुंडल में दो टर्मिनल होते हैं। दबाव कॉइल और वर्तमान कॉइल की जोड़ी को स्थायी चुंबक के पार रखा जाता है। वर्तमान और दबाव कॉइल की एक जोड़ी शॉर्ट सर्कुलेटर है और यह सहायक इलेक्ट्रोड से जुड़ा होता है। प्रेशर कॉइल का वन एंड टर्मिनल रेक्टिफायर से जुड़ा होता है और उसका दूसरा सिरा पृथ्वी इलेक्ट्रोड से जुड़ा होता है। इसी तरह वर्तमान कॉइल को रेक्टिफायर और अर्थ इलेक्ट्रोड से जुड़ा जोड़ा जाता है। प्रेशर कॉइल का वन एंड टर्मिनल रेक्टिफायर से जुड़ा होता है, उसका दूसरा पृथ्वी इलेक्ट्रोड से जुड़ा होता है। इसी तरह वर्तमान कॉइल को रेक्टिफायर और अर्थ इलेक्ट्रोड से जोड़ा जाता है। पृथ्वी परीक्षक में संभावित कुंडल होते हैं जो सीधे डीसी जनरेटर से जुड़े होते हैं। संभावित कॉइल को स्थायी चुंबक के बीच रखा जाता है। कुंडल सूचक से जुड़ा होता है, जुड़ा हुआ है और सूचक अंशांकित पैमाने पर तय किया गया है। सूचक पृथ्वी के प्रतिरोध की भयावहता को इंगित करता है। पॉइंटर का विक्षेपण वर्तमान कॉइल के दबाव के दबाव कॉइल के वोल्टेज के अनुपात पर निर्भर करता है। शॉर्ट सर्किट वर्तमान पृथ्वी पर उपकरण के माध्यम से गुजरता है। प्रकृति में बारी है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि प्रतिरोध धारा मिट्टी में प्रवाहित होती है। यह वैकल्पिक वर्तमान मिट्टी के अवांछित प्रभाव को कम करता है, जो रासायनिक क्रिया के कारण या बैक।
तो ये अर्थ टेस्टर के बारे में हमने पढ़ा। इसका मुख्य काम क्या है? पृथ्वी के प्रतिरोध को मापने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला उपकरण एक पृथ्वी परीक्षक के रूप में जाना जाता है। तो अर्थ टेस्टर हमने ये आपके सामने जो आरेख है ये इम्पोर्टेंट है, इस आरेख को मान लीजिए। Thank you.